नमस्ते and hello to all the handsome men and beautiful women out there, welcome to my fitness motivation channel, get fit, your one stop destination for all fitness related queries, so friends, आज इस टोपिक में मैंने वीडियो बना है, वो बहुत ही hot topic है and एकदम latest topic है, जिसका जो है एकदम गरम गरम news जो है मैं आपको देना वाला हूँ, so friends, कुछी घंटा पहलो जे मिस्टर साहिल करन के यूटूब चैनल पे न and team seru, ठीक है and मैं जो है आपना वीडियो में आपको latest news लाते रहता हूँ, as per the latest update on the various social platforms and आप तक सही खाबर जो है मैं पहुँचाने के कोशिस करना हूँ, so that आप जो है खुद से डिसाइड कर सके कि Indian athletes के लिए क्या बेटा रहे, क्या सही है, जिसे की है उनका future secure रहे and अगर आपको सही information मिलती रहे and आप जैसे जाते इसको share करके आपने दोस्तों को बीच, आम athletes के बीच जो है इसको पहुचा सके, क्योंकि हम सभी के लिए यह जानना जरूरी है कि सही क्या है, गलत क्या है, क्योंकि it is about the future of each of every athlete in this country, so आज का उनका वीडियो में उन्होंने एक नया athlete एक NRI athlete, एक बीकिनी athlete, Miss Anika Dissuza को promote किया है and उनका एक वीडियो क्लिप भी उन्होंने शेयर किया है and कभी सारा allegations भी उन्होंने लगाए, major allegations तो इसी, so उनका जो वीडियो था, उसमें जो है 5 major allegations उन्होंने लगाया, वही जम्हें आपके सामने आभी लाने वाला हो, so let's go check the video, तो अनिकेट इसूजा, जो है, कॉंपीट करने आये थे, इंडिया में, फो शेरू क्लासिक and, एमेजर ओलिम्पिया, उनका जो experience उन्होंने शेयर के and उन्होंने जो है, उनका experience, उनका ही एक वीडियो फूटेज जो है, अपना YouTube चैनल में प्रमोट किया है, but उन पे जो उस accent, उन्होंने जो है, आपने accent में, पूरे English में ही पता है, तो उसका ही जो है, summarize करके में main point सबको पता देता हूं, so that you stay updated and आपके पास correct information पहुंच जाए, तो first point उन्होंने जो कहा है, कि जब वो competition करने गई थी, पहला बात है difference in treatment, मतलब जो लोग यह बैक स्टेज में, जिन ज जो बाहर से आए हुए थे, जैसे NRI हो, या फिर आधर जो काउंस है, या फिर कहीं से बाए हुए, उनके लिए अलग treatment, उनको बहुत जादा hassle face करना पड़ रहा था, just to enter the competition, और even get registered, second जो उनका allocation था, उनका एंड से यह था, कि वो जब line पे गए, registration करने के लिए, there was a common line for both men and moment, जो की नहीं होता है, उनका जो third allegation था, यह था, कि जब वो posing करने के लिए चड़े, ठीके, तो वो जो है, क्या होता कि एक rule होता है, आपका standard की आपको किस तार रूटीन करना है, ठीके, कौन कौन सा posing किसके बाद करना है, तो accordingly, she was prepared and she went upon the stage to do the same, stage पर जाके जैसे ही वो posing कर किये, एक minute भी नहीं हुआ था, फूजी second वो उनको कहां कहा है, जो कि प्रॉपर तरीका नहीं होता है, and it is also against the IFBB rules, so friends, now coming to our fourth allegation, तो नका fourth allegation यह भी था, कि जब वो backstage में थी, तब वो notice कि बहुत सा लड़किया को जो है, अलग से ले जाके, front double bicep का pose करवा जा रहा था, जी आत उटा के double bicep दिखाना पड़ता है, and यह जो पोस है, यह जो particular pose, that is not allowed for the bikini category, ठीक है, bikini category में जो woman category रहा था, उसमें जो ही यह पोस अलओ नहीं रहा था, पर still, यह पोस करवा जा रहा था, so this was her fourth allegation, उनका जो fifth allegation था, वो एक major allegation था, most important allegation, वो यह था, कि जब वो stage में पोसिंग अपना कर रहे थे, then she noticed that there was some guy, कोई आदमी जो था, एक white shirt pen के judges का बीच में जो बात कर रहे थे, ठीक है, तो इसका जो है picture भी उसाहिल खान का वीडियो में दिखा गया है, as a proof, and बाद में पता चला कि जो लड़की first आई है, ठीक है, वो आदमी जो था, उसका coach था तो यह भाई कहा का रूल है, कि competition का बीच में, कोई भी coach जाके, judges का बीच जाके, बात करेंगा कि यह भाई बंदी मेरी है, यह लड़की मेरी है, यह athlete मेरी है, ऐसा तो नहीं होता है न, that can be called as a, you know, like fair competition, so यह बहुत बड़ा allegation था, जो fifth allegation होंगा था, so Miss Anika ने यह कहा कि वो जो है, about मेरे रहती है, साल भर, मतलब 24-7, 365 days, full time जो ही यहीं करती है, and future में भी जो है, इसी को pursue करना चाहती है, but उनका जो experience रहा, इंडिया में वो बहुत ही खराब experience था, due to the management and the organizers, and इसके बाद जो हो कभी भी, इंडिया में आके, compete नहीं करने वाली है, in such kind of competitions, so जैसे कब देख सकते हैं, यह सब हरकतों के लिए जो है, इंडिया का नाम बनाम हो रहा है, भार सा एथलेट भी आना टर रहा है, even the NRI people, who are Indians, are also complaining against it, and वो जो है, international coach के पास train करती है, and उनका coach जो भी है, इस, यह जो सारे चीज हुआ, during the competition, bad experiences, उनका भी यही कहना था, कि उनका सवाल पूछे, जो है, हर एथलेट को सोचने के लिए मजबूर कर देठा है, कि उनका future क्या है, इंडिया में, in this fitness industry, तो उन्होंने कहा, Mr. Seru से कि, अरे भाई, यह कैसा बात है, कि तुम्हारा जो जान परीचे है, आप जो है, उनको सिर्फ सास रुपे में एंट्री दे रह जो है, जो आपका जान परीचे वाला नहीं है, जो बाहर साय हो है, उनसे जो है, बीस हजर, तीस हजर, पचास हजर तक भी खर्चा करवा रहे हो, तो यह तो एकदमी unfair है, पहला बात, तो दूसरा बात, जो major allocation उन्होंने लगाया ने, एक सवाल भी पूचा Mr. Seru कि, आप जो जो है, गरीब athlete का खुन पशिना का कमाई चूस रहे हो, वो पैसा चूस चूस के चूस चूस का अभी जो है, अपना competition में इतना turnover दिखाए, इतना उपर में पहुँच गए हो, ठीक, एन उसको उपर एक अलग वीडियो भी बनाने वालाइस है, Mr. Sahil, जो कि उन्होंने अपन कर नामबर 3 में पहुचा दिये, अगर वो कहते हैं, तब सब आपका अप्रिशेट करता है, अब जो है, आपना ही बिजनेस को प्रमोट कर रहे हो, और बता रहे हो कि वोल्ल रैंक में 3 चल गया, जो कि कोई बड़ा वाला बात नहीं है, बिकोज इसमें जो है, एथलीट का क पुरा परबाद हो जा रहा है, और मिस्टर साहिल ने ये भी कहा कि जो टेंट वाला कॉंपीडिशन होता है ना, पहला बात है कि most of them are government registered by, you know, like the Indian government, और उनका जो वीनर होता है ना, उनलोग को government jobs मिलता है, उनका future secure होता है, अब भले वो टेंट वाला कॉंपीडिशन का और जो है, बहुत रहिस नहीं होते है, या फिर वो टेंट वाला कॉंपीटिशन जो है, वाल्ड रैंक में नहीं जाते है, क्योंकि वो एथलिट से खुन पशने का कमाई नहीं चुछते है, in fact, वो एथलिट को उल्टा जो है, price money देते हैं, bullet, bikes देते हैं, sponsors देते हैं, बट आप क्या कर रहे हो, उल्टा पैसा ले रहे हो, and end में जो है, जो आपका भी विनर हो है, उसको कहा है, medal or certificate दे रहे हो, कोई cash मानी, कुछ नहीं, no sponsorship, nothing for the athlete, just आप ही बिजनेस कर आपना प्रोमोशन कर रहे हो, so ये trend वाला जो competition रहता है, far better than the so called world rank 3 expo, and lastly, Sahil Khan ते अपना वीडियो म वो दो तरह का होता है, एक होता है, सरकास वाला जोकर, एक होता है, मुवी वाला जोकर, तो सरकास वाला जोकर जो है, वो clown होता है, सब उस पर हसता है, मजा गुड़ा आता है, लेकिन जो मुवी वाला जोकर है, वो एक supreme and major villain है, I think he is comparing it to the Batman, ठीक है, तो मुवी वाला जोकर सरकस वाला जोकर के भीज़ एक कॉंपरिजन किया जोकर दोनों होता है बट दोनों का अंदाज दोनों का परसुलाइटी अलग होता है यही था मैरा आज का वीडियो और लेटेस्ट अपडेट ऑन दा वीडियो जोके भी साहिल खान का यूट्यूब चैनल पर पोस्ट हो है वह जो ऑरिजिनल वीडियो का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है तो फ्रेंड्स यह जो मैरा वीडियो था यह करते हैं जो कि बहुत शॉट शॉट वीडियो है अब पूरा क्लियर आइडिया हो जागा कि टोटल जहमेला जो है किस विशा में हैं किसका पॉइंट क्या है तो डोंट फ़गेट टो चेक दब प्लेलिस्ट अड इसी तरह का जो है मैं और भी वीडियो लाने वाला हूँ आज का वीडियो फ्रेंड इतना ही थैंक्स वर वाचिंग एंड फोगेट टो सब्सक्राइब एंड प्रेश द बेल आइगन फोर नोटिफिकेशन और इस वीडियो का प्लाइक भी कर दीजिए अगर आपको अच्छा लग एंड शेयर कीजिए जाज-जाज-जाद अपना झाल